हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। तो कुछ बातें मैं आपसे करने आया हूं और क्या गलतियां बच्चे कर रहे हैं, ठीक है, हमेशा मैं यही डिस्कस करते आता हूं। तो अ, अभी भी बच्चे एक्चुअली मैं देख रहा हूं काफ़ी बच्चे डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है। टफ डिसीजंस होते हैं, मैं मानता हूं कि इतना आसान नहीं है चीज़ें डिसाइड करना, वो ग्रुप वन दें या ग्रुप टू दें या बोथ ग्रुप दें, स्विच ओवर करें नहीं करें। और प्रोफेशनल में भी जो गए हैं बच्चे तो सिंगल ग्रुप दें, बोथ दें, टीचर्स कौन से सेलेक्ट करें, ऑफलाइन लें, ऑनलाइन लें, लाइव लें, क्या लें। तो ये काफ़ी टफ डिसीजंस है, I completely agree, but late decisions automatically काफ़ी मतलब गलत होने के चांसेस बहुत होते हैं। मतलब हर डिसीजन का एक टाइम फ्रेम होता है, वो टाइम फ्रेम में डिसाइड करना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैं बस ये वीडियो से आपको मैं थोड़ा सा रिमाइंडर देने आया हूं कि यार जो भी डिसीजन है ले लो, पूरा एनालिसिस करो, सारे पास्ट बच्चों से पूछो, फीडबैक पूरा अच्छे से ले लो, बट बैठ के ना चीजों को डिसाइड कर लो, उसको ओपन मत रखो। काफी बच्चे वेट एंड वॉच देख लेंगे या उनको अर्जेंसी ख्याल में नहीं आ रही है अपने डिसीजंस की, कि टाइम क्यों मतलब वेस्ट हो जाता है। आप समझो बात को, अगर आप आपका डिसीजन ही नहीं हुआ है तो आपका मतलब टाइम वेस्ट हो रहा है। भले आप थोड़ा बहुत पढ़ रहे हो पर आपका डायरेक्शन हो सकता है एंड मोमेंट पे बदल जाए। तो मैं कह रहा हूं डिसीजंस ले लो, टफ डिसीजंस हैं पर बैठ के ले लो, डिसाइड कर लो, डिसीजंस को प्रोकास्टिनेट मत करो, डिले मत करो और बाद में देख लेंगे, सोच लेंगे, कर लेंगे, ये सब मत करो। इससे क्या होता है ना कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, एफर्ट्स वेस्ट हो रहे हैं। और इसलिए मुझे पता नहीं क्यों, मतलब I don't know मैं कैसे इसका इंपॉर्टेंस समझाऊं कि फटाफट चीजें डिसाइड करना क्यों बहुत ज्यादा जरूरी है। और अब रिजल्ट के बाद अब काफी बच्चों को उन्होंने जो जनवरी में लेट डिसीजन किया है, काफी बच्चों ने जनवरी में भी ये मिस्टेक की थी, मैंने जनवरी में भी इसके बारे में वीडियो बनाया था। अब वो हो सकता है मेरे से कनेक्टेड नहीं है, वीडियोस मिस आउट हो गए हैं, व्हाटएवर, जनवरी में भी मैंने ये चीज बताई थी कि अगर आप अभी डिसाइड नहीं करोगे फिर फेब के बाद जब आपका रिजल्ट आएगा फिर आप अटक जाओगे। काफी लोगों ने स्टार्ट ही नहीं किया, ग्रुप वन दिया था, ग्रुप टू स्टार्ट ही नहीं किया।
काफी लोगों ने किया पर फिर वो उसको उतना पेस, उतने स्पीड से नहीं कर पाए और अब वो बोथ ग्रुप नहीं दे पा रहे हैं। अब फिर वो फंस गए कि यार मॉड्यूल वन भी फेल हो गए, चालीस पचास मार्क्स से मॉड्यूल वन भी फेल हो गए और मॉड्यूल टू भी पूरा अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, वो भी फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट हुआ है, उसको भी अभी कंप्लीट करने में काफी टाइम लगेगा। मतलब डिसीजन लेके भी वो अटक गए क्योंकि उन्होंने या तो लेट डिसाइड किया है या तो डिसाइड करने के बाद जिस तरह से उसको इंप्लीमेंट करना था वो इंप्लीमेंट नहीं कर पाए। तो इसीलिए कह रहा हूं अभी फिर से बच्चे गलती कर रहे हैं। जो भी है मैं कह रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि क्या करना है, वो तो आपको ही डिसाइड करना है। आपकी लाइफ है, आपका करियर है, आपके पर्सनल क्या इश्यूज हैं, आपका फाइनेंशियल कितने स्ट्रांग हैं, ठीक है, आप क्या अफोर्ड कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो, ये सारी बातें आप ही को पता है। तो आप ही अपने फैमिली मेंबर्स, अपने फ्रेंड्स के साथ डिसाइड कर सकते हो। जो भी इनपुट्स चाहिए वो हम दे सकते हैं कि कोई चीज को कितना टाइम लगता है, कोई चीज को कितना टाइम देना चाहिए, क्या प्रॉब्लम्स प्रिपरेशन में जा सकती हैं, ये सब हम बता सकते हैं, बट डिसाइड आपको करना है। तो इसलिए मैं कहूंगा जून 24 लास्ट अटेम्प्ट है, ठीक है। मैं नहीं चाहता आप लेट डिसीजन की वजह से आपका नुकसान हो, मुझे बुरा लगता है क्योंकि मुझे लगता है कि ये टीचर्स का काम है याद दिलाना और उनको मोटिवेट करना कि आप फटाफट डिसाइड करो, ठीक है। तो जो भी बच्चे अभी भी डिसाइड नहीं कर पाए कि उनको सिंगल देना है, डबल देना है, स्विच करना है, नहीं करना है, फटाफट एक डेडलाइन रख के उसको डिसाइड कर लो कि जो भी अवेलेबल इंफॉर्मेशन है उसके हिसाब से मुझे डिसाइड करना है, क्योंकि उसके बाद आपको प्रिपरेशन करनी है। जो लोग स्विच ओवर सोच रहे हैं फिर उनको प्री एग्जाम भी तो देनी है। अरे बेटा आपको प्री एग्जाम भी देना होगा, आपको स्विच करना है, फिर उसमें कुछ दिन मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, आपके कन्वीनियंस के लिए रिपीट कर रहा हूं, तो आपको दो तीन दिन स्विच में लगेंगे, फिर आपको प्री एग्जाम की फीस भरनी पड़ेगी, फिर वो आपका एक्टिवेट होगा, फिर आप प्री एग्जाम दोगे, फिर उसके बाद एग्जाम फॉर्म भरोगे। जितना आप ये प्रोसेस को लेट करोगे, एग्जाम फॉर्म भरने के लिए उतना टाइम आपको कम मिलेगा और उतना प्रेशर आप पे बढ़ जाएगा to quickly clear the pre exam. और अगर प्री एग्जाम में कोई भी गड़बड़ हुई, भले उसमें आपकी कोई गलती नहीं है, हो सकता है इंस्टीट्यूट की वेबसाइट का पोर्टल का कोई इशू हो गया, क्या कर लोगे आप? आए कुछ समझ में? हर चीज थोड़ी बिफोर हैंड करो, एंड मोमेंट तक जाने मत दो। तो स्विच करना है जल्दी करो, क्योंकि उसमें हफ्ता भर आपका जाएगा, फिर उसके बाद प्री एग्जाम्स आपको क्लियर करनी होंगी और उसके बाद फ्री मेंटालिटी से आप प्रॉपर प्रिपरेशन स्टार्ट कर पाओगे। आए ख्याल में? प्रोफेशनल वाले भी सेम मैं बता रहा हूं, अगर आपने एक दो महीने और वेस्ट कर दिए फिर आप बोथ ग्रुप नहीं कर पाओगे।
कट टू कट टाइम है। मैंने प्रोफेशनल के वीडियो में बताया था, कट टू कट टाइम है, प्रॉपर सेवन मंथ्स है प्रिपरेशन के लिए, टू मंथ्स रिवीजन के लिए लगते ही हैं। अब जितना टाइम अभी आप वेस्ट करोगे उतना रिवीजन के टाइम में से माइनस होगा, उतना रिवीजन के लिए टाइम कम बचेगा या आपकी जो प्रिपरेशन का परसेंटेज है वो कम होते जाएगा। आपका कवरेज फिर उतना नहीं हो पाएगा जितना होना चाहिए। आप 90 परसेंट ही सिलेबस पढ़ के जाओगे, 80 परसेंट ही सिलेबस पढ़ के जाओगे, तो आपका सिलेबस का या तो कवरेज कम होगा या तो नंबर ऑफ रिविजन्स आपकी कम हो जाएंगी। तो जो लीनियंसी से आप 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन अभी के वेस्ट कर दोगे, वो 10-15 दिन कितने क्रूशियल होते हैं ये आपको बाद में पता चलेगा। इसलिए कह रहा हूं कि जो भी है जल्दी जल्दी करो, प्रायोरिटाइज करो सीएस कोर्स को। आप एक ही कोर्स कर रहे हो मेजर, तो उसको प्रायोरिटाइज करो, टाइम दो, एनर्जी दो और फटाफट डिसीजन लेके उसको एग्जीक्यूट करते जाओ, ठीक है। तो मेरी रिक्वेस्ट है सारे बच्चों से जो भी ओल्ड में है, एग्जीक्यूटिव ओल्ड में, एग्जीक्यूटिव न्यू में है, ठीक है, प्रोफेशनल ओल्ड में, प्रोफेशनल न्यू में, जो भी डिसीजंस आपको लेने हैं फटाफट ले लो और उसको इंप्लीमेंट करने में ज्यादा आपको टाइम देना है। और जो भी आपको इनपुट्स चाहिए वो आप टीचर्स से मांगो, सारे टीचर्स से मांगो। प्रॉब्लम ये हो रहा है कि सब मेरे से ही पूछ रहे हैं, सारे सवाल आपको मेरे से नहीं करने, जो मुझे पता है मैं तो बता ही रहा हूं, पर काफी चीजें ऐसी हैं जो मुझे नहीं पता, मैं हर चीज में एक्सपर्ट नहीं हो सकता ना, तो जहां मुझे नॉलेज है वो मैं आपको बता ही रहा हूं। कमेंट्स में भी मैं कोशिश करता हूं बहुत ज्यादा रिप्लाई करने की, बट बच्चे इधर उधर कहीं के कहीं चीजों को लेके जाते हैं, तो it is very difficult to reply each and every comment. पर जो भी सही सवाल होते हैं उनके मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करता हूं। और आप अदर टीचर्स से भी पूछो, मैं कह रहा हूं अदर टीचर्स से भी आप नॉलेज लो, उनको भी थोड़ा तंग करो, उनसे भी थोड़ा सा, ठीक है, निकलवा के लो। तो ठीक है, I hope आप अपना डिसीजन लेके उसको इंप्लीमेंट करने पे लग जाओगे, ठीक है। एटलीस्ट डिसीजंस को प्रोकास्टिनेट मत करो, उसको पेंडिंग मत रखो, ठीक है। वीडियो लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में आप बताना कि आपने डिसीजन ले लिया है या नहीं लिया अभी तक। और अब ये वीडियो देखने के बाद एटलीस्ट आप फटाफट डिसीजन लेने वाले हो या अभी भी आप टाइम वेस्ट करोगे, ठीक है। कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन बताएं, अपना स्टेटस बताएं कि आप क्या सिचुएशन में हो और आपने क्या डिसाइड कर लिया है और आप जून में क्या करने वाले हो, या प्रोफेशनल वाले हो तो दिसंबर में आपने क्या डिसाइड किया है। Do share it with me, ठीक है, मुझे अच्छा लगेगा, मैं भी देखना चाहता हूं लोगों ने क्या डिसाइड किया है और उसमें कुछ अगर मुझे लगा इनपुट्स देने के लिए तो मैं डेफिनेटली आपको इनपुट्स दे सकता हूं, ठीक है। Thank you so much, do like the video, do subscribe my channel for more such videos. Thank you so much.